Welcome friend, Yukti IAS की ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं amar arvind आप लोगों का स्वागत करता हूं। आज 31 August है, तो दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण न्यूज़पेपर में आप लोगों के लिए PT प्रारंभिक परीक्षा, मेंस और इंटरव्यू रिलेटेड कौन-कौन से टॉपिक को कवर किया गया है उस पर हम लोग चर्चा करेंगे और उसके मेन पार्ट और सब पार्ट पर विस्तार रूप से नज़र डालेंगे। आगे बढ़ने से पहले आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन जो होंगे सबसे पहले आप तक पहुंचे। और जो हमारे पुराने नए लिसनर व्यूअर हैं, चैनल को ज़रूर शेयर कीजिए, अपने मित्रों के साथ शेयर कीजिए, फ्रेंड सर्किल में शेयर कीजिए, अपने ग्रुप पर शेयर कीजिए और लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिए। जो महत्वपूर्ण सुझाव हैं कमेंट में दे सकते हैं। साथ ही साथ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में बहुत से लिंक दिए गए, जिसमें आपको ऐप का लिंक दिया होगा, Yukti IAS ऐप का, वेबसाइट का लिंक है, टेलीग्राम का लिंक है। टेलीग्राम का एक ऑफिशियल लिंक जो सभी के लिए, सभी मेंबर उसमें जुड़ रहे हैं, और एक Dainik Jagran News Analysis का एक स्पेशल लिंक है। आप उस जो दैनिक जागरण केवल देखना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, उससे रिलेटेड न्यूज़ देखना चाहते हैं तो उस ग्रुप को ज्वाइन कीजिए। और ये Dainik Jagran News Analysis का चैनल जो ग्रुप बना हुआ है वो आप लोगों को टू वे कम्युनिकेशन के लिए बना हुआ है। ध्यान रखिएगा, टू वे कम्युनिकेशन, जहाँ पर मैं अपनी बातों को वहाँ पर कुछ बातें, बातों को रखता हूँ, साथ ही साथ आप भी वहाँ कुछ बातें कीजिए। यह बहुत रेयर केस होता है जहाँ टू वे किसी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर टू वे कम्युनिकेशन रखा जाता है। तो आप जो भी अभ्यर्थी मुझे सुन रहे हैं वो ज़रूर इसका लाभ उठाइए, ताकि आपको अंतिम जो एग्ज़ाम हो, इंटरव्यू, तब तक काफ़ी फ़ायदा मिले। और इसका उद्देश्य यही, यही है कि Dainik Jagran News Analysis का जो चैनल है टू वे कम्युनिकेशन के साथ होगा, तो इसका ज़रूर आप लोग लाभ लीजिए। अन्यथा जो चीज़ें जो सभी लोग करते हैं वो मैं नहीं करना चाहता हूँ। यहाँ टू वे कम्युनिकेशन के साथ जो भी समस्या है आपका Dainik Jagran News Analysis करंट से, टॉपिक से, और वहाँ पर आप लोग को बार बार प्रश्न पूछा जाता है तो उसका आप लोग जवाब देने की कोशिश कीजिए। देखिए, शुरुआत कीजिएगा तो ही अंतिम परिणाम प्राप्त होगा, नहीं तो बहुत सी समस्याएं आपको आने वाले समय में हो जाएगी कि जब आपका PT होगा तो PT के समय बहुत सी समस्या होने लगेगी, मेंस के समय, इंटरव्यू के समय, तो उसे ज़रूर दूर करने का प्रयास कीजिए। तो कोशिश कीजिए टू वे कम्युनिकेशन को स्थापित करने का, ताकि उसका लाभ मिल सके। चलिए आज हम लोग न्यूज़ पर देखते हैं। तो केजरीवाल से बोले अन्ना हजारे जी कि आप सत्ता के नशे में डूब गए हैं। देखिए, कुछ प्रश्न क्रिएट किया जा सकता है आपसे कि क्या ऐसा कारण हो गया कि लोकपाल और लोकायुक्त कानून के संदर्भ, भ्रष्टाचार के संदर्भ में जो आंदोलन चला था, जो सब एक साथ कंधे पर कंधे पर जो कंधे से कंधे मिला के लोग चले थे, तो कुछ लोग राजनीतिक, राजनीतिक सहभागिता के साथ चलते हुए सुधार करने की बात कर रहे थे। कुछ लोग अलग होकर अपने आंदोलन को को आगे बढ़ाने की बात किए थे। कुछ कारण वहाँ थे, उस पर बहुत से डिबेट हुए हैं और जो भी उससे आउटपुट निकला उसका एक ही कारण था कि सत्ता में आकर हम अपने मांगों को रखेंगे। तो यह कदम तो स्वागत योग्य था, पर क्या जो निर्णय लिया गया था वो न्यायो न्यायोचित था या वर्तमान संदर्भ में देखा जाए तो यह क्या सही निर्णय था कि सभी राजनीतिक जो राजनीतिक जो दूरदर्श दूरदर्शिता दिखा रहे हैं लोग, उसमें भी आम आदमी पार्टी उसी ओर अग्रसर है। तो यही अन्ना हजारे जी का प्रश्न है, मूल रूप से यही प्रश्न है। उन सारे प्रश्नों का अगर निचोड़ निकाला जाए तो आप भी उन श्रेणियों में शामिल हो गए जो पूर्व की राजनीतिक पार्टियां करी कर रही थी जनता के साथ। तो यह आ, यह देखिए आपसे कहीं से रिलेटेड प्रश्न नहीं पूछेगा, पर यहाँ पर एक प्रश्न स्वयं मंथन के लिए छोड़ता है, जहाँ पर आप लोग को इंटरव्यू से रिलेटेड कुछ प्रश्न किए जा सकते हैं। अगर इंटरव्यू बोर्ड को ऐसा लगेगा तो प्रश्न क्रिएट किया जा सकता है कि कि कोई भी राजनीतिक सिद्धांत कितना प्रासंगिक है। किसी भी पार्टी का राजनीतिक राजनीतिक जो राजनीतिक जो सिद्धांत होता है कितना प्रासंगिक है वर्तमान समय में, तो आपसे यहाँ से प्रश्न क्रिएट किया जा सकता है। तो इसके लिए आप लोगों को ज़रूर अपने आंसर को तैयार करना है। तो इसके ड्रॉबैक को आप देख सकते हैं, आम आदमी पार्टी के राजनीतिक सिद्धांत क्या थे और उसके आधार पर उसने क्या कार्य कर रहा है, तो उसके आधार पर ही आप इसके सिद्धांत का वर्गी वर्गीकरण कर सकते हैं, जिसमें आपको जो अन्ना हजारे जी द्वारा है पत्र में बोला गया है कि जो पहली बार पत्र लिखा गया इनके द्वारा और कुछ प्रश्न किए गए जिसमें कहा गया है कि लोकल लोकपाल आंदोलन के कारण हमने उससे जुड़े थे और कुछ प्रश्न जैसे थे राजनीतिक स्वराज के किताब उनके द्वारा लिखी गई थी, उसमें प्रस्तावना में यह कहा गया था कि शराब नीति ग्राम सभा के बारे में बड़ी बातें आपने की थी और साथ में शराब की दुकानों में राजनेता के सिफारिशों का अधिकारी प्राय रिश्वत लेकर लाइसेंस देते हैं। देखिए, कोई बातें स्पष्ट ऐसे ही कायस ही कोई व्यक्ति नहीं बोल देता है, उसके पूरे तथ्य और कारण होते हैं। तो देखिए, सारी नीतियों का उल्लंघन इनके द्वारा किया गया है। अभी मैं किसी राजनीतिक पार्टी की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ जो प्रारंभिक दौर पर जब आम आदमी पार्टी जब बन रही थी, जब आंदोलन चल रहा था, उस दौरान जो चीज़ें तय की गई थी, क्या उस पर दिल्ली की आम आदमी पार्टी जो है वो रह कायम है?
जो राजनीतिक सिद्धांत को लेकर आगे बढ़ी थी। तो यही मूल प्रश्न है। तो जो ड्रॉबैक है उसके आधार पर ही आप स्पष्ट कर सकते हैं। तो इस न्यूज़ को ज़रूर कवर कीजिएगा ताकि आने वाले समय में आपको ज़रूर उपयोग, उपयोग यह दे सके। या इंटरव्यू में ही प्रश्न क्रिएट होगा, पहले PT और Mains के लिए यह नहीं हो सकता है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक है, बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है, PT, Mains और इंटरव्यू ओरिएंट आपको रिलेटेड यह टॉपिक बहुत महत्वपूर्ण है। आने वाले समय में यह संवैधानिक व्याख्या को स्पष्ट करेगा। इससे इंदिरा साहनीवाद भी जुड़ा हुआ है। आरक्षण का मुद्दा जो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दिया जाता है वो भी इससे मुद्दा जुड़ा हुआ है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है यह, यह टॉपिक। तो आप लोग को यह UPSC के जीएस पार्ट 2 में जो जीएस 2 पेपर है समान अध्ययन का, उसका उसमें आपको संविधान संशोधन, संविधान संशोधन और न्यायिक समीक्षा से संबंधित टॉपिक को यह कवर करता है। और पीसीएस में आप लोग अपने अनुसार देख लीजिएगा, जिस स्टेट हिंदी स्टेट पीसीएस से आप लोग हैं तो यह टॉपिक कहाँ कहाँ है, किस पेपर में है जीएस के, तो आप लोग वहाँ पर कवर कीजिएगा। चलिए हम लोग बात करते हैं EWS आरक्षण की वैधता पर सुनवाई करेगी संविधान पीठ। संविधान पीठ की गठन जब भी बात की जाती है तो क्या होता है कि मूल प्रश्न होंगे उस पर संविधान निर्णय लेगा। तो मूल प्रश्न क्या आरक्षण है, इस पर निर्णय लेगा। दूसरा, पाँच या पाँच से अधिक जब न्यायाधीश एक बेंच पर बैठते हैं उसे संवैधानिक पीठ या संविधान पीठ कहा जाता है। तो इसके संदर्भ में हम लोग आगे बात करेंगे पूरी व्याख्या के साथ। तो यहाँ कुछ बातें हैं उसको पहले हम लोग देख लेते हैं क्या है। सबसे पहले आर्थिक आधार पर जो आरक्षण की वैधता के मुद्दे पर उठाए जाने वाले याचिका पर सुनवाई का फैसला करेगा। पीठ 13 सितंबर के समान श्रेणी के आर्थिक कमजोर वर्ग EWS को नौकरियों में शैक्षणिक संस्थानों में 10% का आरक्षण के मामले में सुनवाई करेगा। यहीं पर साथ ही साथ यहाँ चीज़ें आप लोग को स्पष्ट होनी चाहिए। संविधान संशोधन जो 2019 103 संविधान संशोधन जो हुए थे 103 थर्ड, वो संशोधन 2019 में हुआ, जिसमें वैधानिक की वैधानिकता को मुख्य तौर पर आरक्षण का 50% की सीमा होने और आरक्षण के आधार सिर्फ आर्थिक होने के चुनौती दी गई इस याचिका में। तो दो चीज़ें आप लोग याद रखिएगा यहाँ पर। अब संविधान संशोधन कानून जो 2019 आया था उसकी वैधता की जांच होगी इस संवैधानिक पीठ द्वारा, और साथ ही साथ जो 50% की सीमा है आरक्षण का आधार सिर्फ आर्थिक होने, अर्थात आरक्षण का आधार सिर्फ आर्थिक होगा क्या, इसकी भी वैधता की जांच होगा इस संविधान पीठ के द्वारा। दो प्रश्नों की जांच यहाँ की जाएगी।
साथ ही साथ इंदिरा साहनी वाद जो है उन्नीस सौ बिरानवे के फैसले के आधार पर बनाया गया है। याचिका याचिका जिसने किया इसका आधार वही बनाया है। यही संविधान पीठ धर्म के आधार पर आरक्षण के मुद्दे की सुनवाई करेगा। साथ ही साथ यहाँ पर एक और भी याद करे, करेगा, धर्म धार्मिक आधार पर क्या आरक्षण दिया जाना चाहिए, जैसे कि तमिलनाडु में किया गया था। आंध्र प्रदेश में सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े मुसलमानों के आरक्षण देने की वैधता का मुद्दा शामिल है इसमें, जहां पर हाल ही में आंध्र प्रदेश सरकार ने आरक्षण सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े मुसलमानों को भी आरक्षण देने की व्यवस्था की थी। तो इन सारे प्रश्नों का सुनवाई अब होगा संवैधानिक पीठ में, जो मूल प्रश्न है आरक्षण के संदर्भ में। तो आप लोग आने वाले समय में यहाँ से PT, Mains और इंटरव्यू तीनों जगह आपको काम देगा। यह महत्वपूर्ण है, तो इसे ज़रूर आप लोग कवर कीजिएगा। और बहुत जो देखिए ये जो फैसला आएगा ना आने वाले समय, जैसे इंदिरा साहनी वाद था, जैसे उन्नीस सौ बिरानवे से वर्तमान तक प्रासंगिक है, वैसे ही यह भी पीठ का जो निर्णय आएगा वो आने वाले समय तक प्रासंगिक बना रहेगा। तो इस पर जब भी आएगा नज़र बनाए रखिएगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग इस पर देखते हैं। पहले तो जो संवैधानिक पीठ क्या होता है उसके बारे में हम लोग चर्चा कर लेते हैं। तो ये जैसा कि मैंने आप लोग बताया कि संवैधानिक वाद या संवैधानिक पीठ वादों विधि की मौलिक व्याख्या, मूल जो व्याख्या है उसकी मूल पर मूल व्याख्या करेगा, देनी होती है। यह रोड मैप तय करता है, ध्यान रखिएगा रोड मैप करता है। इसी आधार पर अन्य मामलों के फैसलों को सुनवाई करता है और सुनवाई पाँच या इससे अधिक न्यायाधीश द्वारा की जाती है। उस पीठ को संवैधानिक पीठ या संविधान पीठ भी कहा जाता है। आप लोग ध्यान रखिएगा यहाँ पर भारत में संवैधानिक पीठ का प्रावधान संविधान के अनुच्छेद 145(3 के तहत उपलब्ध है। तो आपसे PT में यहाँ से प्रश्न पूछ सकता है 145(3 के तहत किस अनुच्छेद के तहत संवैधानिक पीठ के पीठ के गठन का प्रावधान है, तो आपको 145(3 के तहत। इसके अनुसार यदि किसी मामले की सुनवाई कानून का कोई महत्व महत्वपूर्ण मामला संविधान की व्याख्या से संबंधित हो तो ऐसे पीठ या बेंच में न्यायाधीशों की कम से कम पाँच संख्या होती है जो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश होते हैं। ध्यान रखिएगा, हाई कोर्ट के न्यायाधीश यहाँ नहीं होते हैं। तो PT में आप लोग को प्रश्न यहाँ क्रिएट किया जा सकता है, संवैधानिक पीठ में कौन से न्यायाधीश शामिल होते हैं, तो सुप्रीम केवल सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश ही शामिल होंगे। नेक्स्ट है, भारत के मुख्य न्यायाधीश को एक संविधान पीठ का गठन करने और मामलों को संदर्भित करने की शक्ति है। ध्यान रखिएगा कौन करेगा, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, जो सी आई सी जी आई होगा, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, वो ही कर सकता है। रोस्टर जो बनाते हैं, जो रोस्टर जो अनुसरण करवाते हैं उनके द्वारा ही किया जाएगा। नेक्स्ट है, संविधान पीठों ने भारत के कई सबसे प्रमुख, प्रसिद्ध और सबसे महत्वपूर्ण सुप्रीम कोर्ट के मामलों पर फैसला किया, जिसमें ए के गोपालन बनाम मद्रासवाद कितनी बार चर्चा किया गया आप लोग जानते हैं। केशवानंद भारतीवाद, जहां मूल ढांचा संरचना आया था, केरल राज्यवाद था, यह सबसे इम्पोर्टेंट माना जाता है। मूल ढांचा जब तक संविधान है, भारत है, तब तक यह मूल ढांचा संरचना विकसित रहेगा और इसमें नए नए शब्दों का वर्गीकरण किया जाएगा, नए नए मूल ढांचा को जोड़ा जाएगा, तो यह प्रासंगिक बना ही रहेगा। तो केशवानंद भारतीवाद को जरूर आप लोग स्पेशल तरीके से देखिएगा। अशोक ठाकुर बनाम संघ, भारत संघ की बात हो रही है, ओबीसी आरक्षण के संदर्भ में बात की जाएगी की गई थी और एनआरसी वाद भी इसमें शामिल है। संवैधानिक पीठ जिस पर गठन किया गया है, पाँच या पाँच से अधिक न्यायाधीशों का जो बेंच बैठा था, तो महत्वपूर्ण है। आप लोग से कुछ महत्वपूर्ण बहुत से संवैधानिक बेंचों का निर्माण किया जा चुका अभी तक, पर कुछ महत्वपूर्ण की यहाँ चर्चा की गई ताकि एग्जाम मेंस में अगर प्रश्न पूछा है इससे रिलेटेड तो आप लोग कुछ आप लोग उसके एग्जाम्पल के तौर पर दे सके कुछ संवैधानिक पीठों का, इसलिए मैंने यहाँ उल्लेख कर दिया है। अब हम लोग बात करेंगे EWS आरक्षण जो 103वां संविधान संशोधन था वो क्या था, वो क्या डिस्प्यूट पैदा किया, जो वर्तमान में याचिका ने यहाँ प्रश्न किया है और उस पर संवैधानिक पीठ का गठन किया जा रहा है। तो वर्ष 2019 में 103 संविधान संशोधन के माध्यम से भारतीय संविधान के अनुच्छेद 15 और 16, ध्यान रखिएगा 15 और 16 को आर्टिकल जो मौलिक अधिकार के संदर्भ संदर्भ में आता है, तो संशोधन के माध्यम से भारतीय संविधान के अनुच्छेद पंद्रह छः को और सोलह छः को ध्यान रखिएगा सम्मिलित किया, नए नए प्रावधान नए अनुच्छेदों को सम्मिलित किया गया ताकि अनारक्षित वर्ग अर्थात जो जो अभी तक जिन्हें आरक्षण नहीं मिला है को आर्थिक रूप से पिछड़े लोगों को आरक्षण का लाभ प्रदान किया जाए, जिसमें अनारक्षित जो अनरिजर्व्ड कैंडिडेट होते हैं उन उनमें जो आर्थिक रूप से पर, पर आर्थिक रूप से जो कमज़ोर हैं उनको अब आरक्षण का लाभ देना है, यह 103 का संविधान संशोधन कहता है। तो अनुच्छेद पाँच छः और का खंड चार और खंड पाँच उल्लेखित लोगों को छोड़कर जो जो आपको जिन्हें रिजर्वेशन मिला हुआ उनको छोड़कर जो अनुच्छेद पाँच चार और पाँच में उल्लेख किया गया है, जिसमें सभी है, एसटी है, एससी हैं और ओबीसी हैं और बहुत से श्रेणियों में वर्गीकृत आरक्षण है, उसमें उनको छोड़कर देश के सभी कम आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्गों के लोगों को उन्नति के लिए विशेष प्रावधान बनाने और शिक्षण संस्थानों जो अनुदानित और गैर अनुदानित दोनों के लिए ध्यान रखिएगा, जिसमें सरकार द्वारा अनुदानित किया जाता है या गैर अनुदानित दोनों जगह शिक्षण संस्थानों में उनके प्रवेश हेतु आपको विशेष प्रावधान बनाने का अधिकार देता है। यह संविधान संशोधन जो किया गया था, तो मूल रूप से यह माना जा माना जाए जिसमें आपको जो जनरल कैटेगरी जो आर्थिक रूप से कमज़ोर है उनको EWS के दर्जे के तहत आरक्षण देने का प्रावधान किया गया। नोट यहाँ याद रखिएगा, कुछ इससे रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण बिंदु है उसे याद रखिएगा। अनुच्छेद 30 जो है खंड 1 संदर्भित अल्पसंख्यक शिक्षण संस्थानों को शामिल नहीं किया गया है क्योंकि उनके लिए अलग प्रावधान किया गया है। उन्हें 29-30 में जो प्रावधान किया गया है उसके तहत अल्पसंख्यक शिक्षण संस्थानों में को शामिल नहीं किया गया। तो प्रश्न आपको PT में यहाँ से किया जा सकता है। साथ ही साथ अनुच्छेद सोलह छः राज्य को यह अधिकार देता है कि खंड चार अर्थात जो अनुच्छेद जो सोलह का खंड जो चार है उल्लेखित वर्गों अर्थात जो मैंने अभी चर्चा किया S C S T O B C को छोड़कर देश के सभी आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों को पदों की नियुक्तियों या पदों के आरक्षण का कोई प्रावधान करे, यह भी बात करता है। साथ ही साथ यहाँ आरक्षण की अधिकतम सीमा जो होगी दस प्रतिशत जो मौजूदा आरक्षण के अतिरिक्त होगी, अर्थात 50 प्लस दस की बात यहाँ की गई थी। मौजूदा आरक्षण तो 50 प्रतिशत है, तो उसके अतिरिक्त यहाँ बात की गई थी। तो यहाँ नोट पर नोट आप लोग याद रखिएगा, क्या यह अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्ग अर्थात एस ई बी सी जिसे बोला जाता है, बहुत से राज्यों में ई बी सी भी बोला जाता है, जो ओ बी सी की एक कैटेगरी है, उसमें उसे के लिए 50 प्रतिशत आरक्षण की नीतियों कवर नहीं किए गए गरीबों के कल्याण को बढ़ाना बढ़ावा देने हेतु किया गया था, अधिनियमित किया गया था। साथ ही साथ आप लोग याद रखिए गए हैं आरक्षण की सीमा का उल्लंघन कैसे किया जा रहा है जिसे प्रश्नगत किया गया है। जैसे वर्ष उन्नीस सौ बिरानवे की इंदिरा साहनी वाद या मामले में नौ न्यायाधीशों के संवैधानिक पीठ ने आरक्षण की सीमा कितना तय किया था, 50 प्रतिशत, इससे अधिक आरक्षण नहीं दिया जाना चाहिए। नेक्स्ट है EWS जो है संबंधित कोटा इस मुद्दे को ध्यान में रखे बिना सीमा का उल्लंघन करता है। तो जैसे अतिरिक्त यहाँ मैं मैंने बात की क्या है, अतिरिक्त आपको प्रावधान करेगा, यहाँ जो मौजूदा जो आरक्षण है उससे अतिरिक्त का प्रावधान करता है, तो यह कहीं ना कहीं संवैधानिक उल्लंघन की बात होता है। मनमाना मान मानदंड क्यों माना जाता है, इसे माना जा रहा है याचिकाकर्ता और कुछ समूहों के द्वारा, तो यह इसलिए माना जा रहा है कि पात्रता जो तय करने के लिए सरकार द्वारा उपयोग किए गए वाले मापदंड अस्पष्ट है और यह किसी भी डेटा या अध्ययन पर आधारित नहीं है। ध्यान रखिएगा, सबसे ड्रॉबैक इस संशोधन का है कि कोई मापदंड स्पष्ट नहीं है, यानी मापदंड एक स्पष्ट होना चाहिए ना, किस आधार पर आपने आरक्षण दिया है, सामाजिक रूप से पिछड़ापन है या आर्थिक रूप से। तो आर्थिक रूप से कैसे आप डिसाइड कीजिए कोई व्यक्ति कितना पिछड़ा है, इसके लिए कोई डाटा एनालिसिस सरकार के पास नहीं है, न राज्यों के पास है, यह अध्ययन पर भी आधारित नहीं है। तो यह एक सबसे बड़ा ड्रॉबैक है। यहाँ तक कि सर्वोच्च न्यायालय ने भी सरकार से यह सवाल किया था, क्या राज्यों में EWS आरक्षण देने के लिए मौद्रिक सीमा तय करते समय हर राज्य के लिए प्रति व्यक्ति जीडीपी की जांच की गई है? यह प्रश्न किया जा चुका पहले भी। तो यह लाजमी है, यह जो याचिका है बहुत ही प्रासंगिक है, तो यह भी प्रश्न इससे सॉल्व होगा, तो यह महत्वपूर्ण है। जैसे कि भारतीय जो राज्यों में प्रति व्यक्ति आय के व्यापक भिन्नता है, जैसे सबसे अधिक गोवा में प्रति व्यक्ति आय लगभग चार लाख के आसपास है, वहीं बिहार में प्रति व्यक्ति आय लगभग पचास हज़ार पाँच सौ पचपन रुपये के आसपास है। तो ये कितनी बड़ा अंतर है, कितने बड़ा अंतर है। तो गोवा का जो व्यक्ति कितने आधार पर आर्थिक रूप से पिछड़ा होगा, इसका डाटा एनालिसिस सरकार ने नहीं किया, न राज्यों ने किया और लागू कर दिया। वैसे बिहार की ही बात की जा रही है, बिहार में भी यही संदर्भित है। अब हम लोग इंदिरा साहनी एवं अन्य बनाम भारत संघवाद जो उन्नीस सौ बिरानवे था उस पर भी हम लोग चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि यह भी एक आप लोगों को एग्ज़ाम में रोड मैप की तरह बार बार पूछा जाता है, एग्ज़ाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन किया जाता है, इंटरव्यू में आपको प्रश्न यहाँ से बहुत बार पूछा जाएगा। जब भी आरक्षण की बात होगी तो इंदिरा साहनी वाद की चर्चा जरूर किया जाएगा इंटरव्यू बोर्ड के मेंबर के द्वारा। तो इसमें आपको कुछ जानकारी होनी चाहिए। जैसे इंदिरा साहनी वाद 16 नवंबर उन्नीस सौ बिरानवे को निर्णय दिया गया था और इसमें नौ न्यायाधीशों की पीठ, ध्यान रखिएगा नौ न्यायाधीशों की पीठ इसमें निर्णय दिया था। इस पीठ में आरक्षण का सीमा जो था पचास प्रतिशत जैसे ऐतिहासिक प्रस्ताव रखे गए थे जो अब तक लागू है। इसमें कहा गया है कि यद्यपि संविधान की इसकी सीमा तय करता है, तब भी एक संरक्षणवादी उपाय के रूप में यह लागू होगा। नेक्स्ट है आरक्षण समता के संतुलन के सिद्धांत के आधार पर कम सीटों पर होना चाहिए। यहाँ संतुलन, समता के संतुलन का सिद्धांत युक्तियुक्त जो प्रतिबंध होता है वो भी लगा सकता है राज्य की बात की गई थी यहाँ पर। यह किसी भी परिस्थिति में पचास प्रतिशत से अधिक नहीं होना। देखिए यहाँ पर न्यायालय ने स्पष्ट रूप से बोला, नोटिस के साथ बोला कि किसी भी परिस्थिति में आप पचास प्रतिशत से अधिक आरक्षण नहीं दे सकते हैं, नहीं होना चाहिए। यह निर्णय क्रीमी लेयर की अवधारणा पर भी महत्व देता है। तो यहीं से क्रीमी लेयर का प्रावधान आता है इंदिरा साहनी वाद के बाद से। तो आप लोग को प्रश्न यहाँ से किया गया है, यूपीएससी, पीसीएस और जो भी एग्ज़ाम होते हैं गवर्नमेंट कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम, वहाँ से बार-बार प्रश्न किया गया है कि क्रीमी लेयर का अवधारणा किस वाद के बाद उभरा है, तो इंदिरा साहनी वाद के बाद।
इसमें क्या होता है, क्या इसमें क्या जाता है, पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण केवल प्रारंभिक नियुक्तियों तक सीमित नहीं होनी चाहिए, पदोन्नति में भी आरक्षण नहीं होना चाहिए। यहाँ पर भी इंदिरा साहनी वाद में कहीं ना कहीं स्पष्ट होता है और क्रीमी लेयर का कॉन्सेप्ट लाया जाता है, जिसमें एक सीमा, आय की सीमा को निर्धारित किया गया था। तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। साथ ही साथ नोट याद रखिएगा, इससे पूर्व आरक्षण केवल अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों के लिए ही वैलिड था। मंडल आयोग द्वारा अन्य पिछड़ा वर्ग जो अदर बैकवर्ड क्लासेज हैं, ओबीसी को आरक्षित श्रेणी में लाया गया था। साथ ही साथ राज्यों द्वारा अधिकतम सीमा को उल्लंघन कैसे होता है, यही सबसे बड़ा ड्रॉबैक है। किसी भी आरक्षण नीति को लागू करने के लिए सबसे बड़ा ड्रॉबैक है कि राज्यों द्वारा नियमों का पालन नहीं किया जाता है। हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों रूप से आरक्षण राज्यों द्वारा प्रदान किए जाते हैं, क्योंकि वहाँ अपनी राजनीतिक जो मापदंड है उसे लागू करने के लिए, सत्ता में बने रहने के लिए, क्योंकि कोई व्यक्ति विशेष समूह समाज सभी लाभ के हित को प्राप्त करना चाहते हैं, अधिकतम लाभ के हित को, तो धर्म, जाति और आरक्षण ऐसा मुद्दा है जिस पर कार्य गतिविधि जो व्यक्ति विशेष या समाज करता है या पार्टी करता है उसको सपोर्ट, समर्थन प्राप्त होता है बहु बहु आबादी क्षेत्रों में। तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण है, समझने वाली चीज़ है कि दरकिनार करते हुए राज्यों ये नए तरीके से इसे लागू किया गया, जिसमें सर्वोच्च न्यायालय ने वर्ष उन्नीस सौ बिरानवे में निर्णय के बावजूद कई राज्यों में महाराष्ट्र, तेलंगाना, राजस्थान, मध्य प्रदेश में 50% आरक्षण की सीमा का उल्लंघन करते हुए कानून पारित किए हैं। तो यह महत्वपूर्ण आपको तथ्य देखने को मिलेगा कि इंदिरा साहनी वाद के बावजूद भी कई राज्यों ने, जैसे महाराष्ट्र, तेलंगाना, राजस्थान और मध्य प्रदेश, 50% आरक्षण सीमा का उल्लंघन करते हुए कानून पास किया है। तमिलनाडु, हरियाणा, छत्तीसगढ़, अब उन्हें भी आरक्षण 50% अधिक सीमा का उल्लंघन कानून पारित किया है। तो साथ ही साथ सर्वोच्च न्यायालय ने मराठा आरक्षण के मामले में निर्णय के पश्चात तमिलनाडु में 69% पर भी विचार करने का निर्णय लिया था, जहां तमिलनाडु में 69% आपको आरक्षण है और इंदिरा साहनी पूर्व से ही लागू है। तो आप लोग को यहाँ समझने की ज़रूरत है कि इंदिरा साहनीवाद के बाद भी सभी राज्यों ने, लगभग राज्यों ने आरक्षण के मुद्दे पर उल्लंघन किया है, जहाँ पर वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल रूप से आरक्षण को लागू करते हुए इसे अपना संवैधानिक अधिकार मान लिया और आरक्षण को कहीं ना कहीं एक गलत दिशा में लेकर गए, जहां पर यह जो वर्तमान है संवैधानिक पीठ का गठन किया जा रहा है वो बहुत ही प्रासंगिक कहीं ना कहीं हो जाएगा। तो आप लोग को ये समझने की ज़रूरत है। साथ ही साथ जनवरी 2000 में याद रखिएगा, हाल का ये घटना है, लगभग द-, एक दस साल बारह साल का, जिसमें इंदिरा आंध्र प्रदेश जो है तेलंगाना सहित जो था उस समय आंध्र प्रदेश राज्यपाल अनुसूचित क्षेत्रों में स्कूली शिक्षकों के पदों पर अनुसूचित जनजाति एसटी के उम्मीदवारों के 100% की घोषणा कर दी गई थी, जिसे कुछ समय बाद सर्वोच्च न्यायालय ने हालांकि असंवैधानिक घोषित कर दिया गया। तो यहाँ पर समझ सकते हैं राज्यों को, राज्यों ने अपने शक्ति में कितना विस्तार किया। जो सुप्रीम कोर्ट की इंदिरा साहनी वाद जो हुआ था सुप्रीम कोर्ट में, उसके नियमों को दरकिनार करते हुए 100% आरक्षण का प्रावधान एसटी वर्ग को किया था। यहाँ पर देखिए बात है यह नहीं कि किसी वर्ग विशेष को, को आप आरक्षण देकर उसे समान धारा में लाने का प्रयास कर रहे हैं। मेरा यह मानना है किसी व्यक्ति विशेष या समुदाय को आरक्षण देने से बेहतर होगा उसे इतना सशक्त कर दीजिए कि उसकी पीढ़ियाँ वर्तमान रूप से किसी भी आने वाले समय में किसी रूप से भी संकुचित ये जो आरक्षण की बात करता है वो कहीं ना कहीं त्याग दे, वो इतना सबल हो जाए कि आरक्षण से जो मिलने वाला फ़ायदा है उसको वह स्वयं ही वहन कर ले। और आरक्षण जो है मुद्दा, आरक्षण का जो मामला है वो केवल एक तरफा माना जाता है, क्योंकि इससे केवल क्या होता है, तत्कालीन जो है ना, तत्कालीन समस्या का निदान होता है या भूर या भविष्यकालिक समस्याओं का निदान नहीं करता है। इसलिए आरक्षण के मुद्दे पर संवैधानिक पीठ को कुछ ऐसा निर्णय देना चाहिए जिससे आने वाले समय में रोड मैप तैयार हो और राज्यों के द्वारा जो अप्रासंगिक रूप से आरक्षण जो दिया जा रहा है उसमें कहीं न कहीं लगाम लगे। तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक आप लोग के लिए हो जाएगा। तो कोशिश कीजिए कि आप लोगों को ये सब टॉपिक कवर हो जाना चाहिए और आने वाले जो भी समय होगा वहाँ पर चीज़ें स्पष्ट होनी चाहिए आप लोग को आंसर राइटिंग में। देखिए यहाँ पर आरटीआई के माध्यम से प्रधानमंत्री से पीएमओ ऑफिस से कुछ सवाल किए गए थे वर्तमान प्रधानमंत्री के द्वारा। तो जहाँ पर देखिए ये प्रश्न कहीं नहीं पूछेगा, पर आपको एक प्रशासनिक और राजनीतिक समझ विकसित करने में काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान यह करेगा कि कोई व्यक्ति किसी पद पर जाकर कितना वस्तुनिष्ठ हो सकता है, पद, पद के प्रति वफादार हो सकता है और सामाजिक रूप से वो कितना उपयोगी हो सकता है, प्रेरणा स्रोत हो सकता है, इससे आपको स्पष्ट होगा। मैं यहाँ किसी पूर्व के प्रधानमंत्री या पूर्व के मुख्यमंत्री या वर्तमान रूप से जो प्रधानमंत्रियों की न तारीफ़ कर रहा हूँ, न किसी पूर्व प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति या तो किसी मुख्यमंत्री का यहाँ पर क्रिटिस या किसी रूप से तल्ख टिप्पणी नहीं कर रहा हूँ, बस मैं एक प्रशासनिक और राजनीतिक रूप से आप में कितनी ईमानदारी होनी चाहिए यह सबसे इम्पोर्टेंट है। आरटीआई सवाल जो किए गए थे, बहुत से आरटीआई सवाल जिसमें आपको प्रधानमंत्री जो कैंटीन है, जो संसद में जो कैंटीन है वहाँ पर पूछा गया तो भोजन पर खर्च कितना होता है, जो वो जो कपड़ा पहनते हैं उस पर उनका सालाना खर्च कितना वहन किया जाता है, सरकारी खर्चा, साथ ही साथ उनमें सुरक्षा से संबंधित जो बातें की गई थी। ट्विटर के बाद पीएम मोदी ने कितने ट्वीट किए, पीएम नरेंद्र मोदी ने कितनी चिट्ठियाँ छुट्टियाँ ली, इससे संबंधित बात की गई थी। तो अमूमन सभी में जो बातें थी यहाँ उभर कर सामने आई कि जो लोक केंद्रीय लोक सूचना जो अधिकारी है उसने जानकारी दी कि प्रधानमंत्री ने भोजन पर जो सरकारी बजट खर्च नहीं होता है, भारत प्रधानमंत्री का मानना है कि सक्षम व्यक्ति न केवल अपना खर्च खुद वहन करे बल्कि ज़रूरतमंदों के लिए भी आगे आए। देखिए सबसे बड़ा बात यहाँ है, कॉन्सेप्ट है, यह हमें और आपको भी सीखने की ज़रूरत है। जो हम लोग सब्सिडी सब्सिडी की बात करते हैं या हम सरकार से ऐसी कोई अपेक्षा रखते हैं कि हमें कुछ मुफ्त में दे, तो ये कॉन्सेप्ट को आपको त्यागने की ज़रूरत है। अगर यदि आप सक्षम हैं सक्षम हैं तो आपको स्वयं खर्च वहन करने की सक, की कॉन्सेप्ट को लाना चाहिए। जो सक्ष जो असक्षम व्यक्ति है उन्हें हंड्रेड परसेंट उन्हें यह योजना मिलनी चाहिए, जो फ्री के कॉन्सेप्ट जो लेकर आया। और हाल ही में रेवड़िया जो और मुफ्त की जो रेवड़िया की चर्चा चल रहा है, इसी संदर्भ में आप समझ सकते हैं कि जब प्रधानमंत्री स्वयं अपने स्तर पर यह बात करते हैं तो सामाजिक रूप से कितनी बात कितनी स्तर पर बात रखे होंगे, तो इसकी प्रासंगिकता को समझनी चाहिए। तो यहाँ पर कुछ यही स्पष्ट करता है, तो आप स्वयं के स्वयं के लिए आत्ममंथन कर सकते हैं कि व्यक्ति किसी पद पर जाकर कितना वस्तुनिष्ठ हो सकता है, वस्तुनिष्ठ पद के प्रति कर्तव्यनिष्ठ और समाज और सोसाइटी, जो सोसाइटी और जो आने वाले जनरेशन उसके लिए कितना प्रेरक स्रोत कार्य कर सकता है, इससे यही स्पष्ट होता है। यहाँ मैं पहले ही स्पष्ट कर दिया, पहले के प्रधानमंत्री वर्तमान के प्रधानमंत्री के बीच में कोई अंतर नहीं कर रहा हूँ। आप एक स्वयं एक समाज के सशक्त व्यक्ति हैं, उसमें आपकी क्या भूमिका होनी चाहिए यहाँ से स्पष्ट होता है। तो कुछ चीज़ें जो होती है कौन आपके एग्ज़ाम से क्वेश्चन टॉपिक से अलग होता है, उसे भी आप लोगों को जानना चाहिए ताकि आप में जिंदा होने का सबूत मिल सके कि आप एक जिंदे मानव के रूप में, व्यक्ति के रूप में कार्य कर रहे हैं।
चलिए नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं। तब तक चैनल को ज़रूर शेयर सब्सक्राइब कीजिए ताकि और भी लोग हमसे जुड़ सके। जल्दी हम लोग एक हज़ार के सब्सक्राइबर तक पहुंचने वाले हैं, तो आप लोग हमारा सहयोग ज़रूर बनाए रखिए। और उम्मीद करता हूं आपको जो चीज़ें दी जा रही है वो आपको एंड ऑफ जो सिलेक्शन होगा उसमें काफ़ी मतदा मदद करेगा। और साथ ही साथ देखिए कुछ चीज़ें हैं आपको सब्र के साथ, मेरे टेलीग्राम चैनल पर हैं तो सब्र के साथ चीज़ों को तैयारी कीजिए। यह निश्चित मान के चलिए कि जो टॉपिक किया जाता है वो एग्ज़ाम ओरिएंट होता है। आप, मैं दावे के साथ यह बोलता हूँ, जो भी लिस्ट आपको दिया जा रहा है एग्ज़ाम होने के बाद, एग्ज़ाम होने के बाद PT के स्तर पर, मेंस के स्तर पर और इंटरव्यू के स्तर पर, तीनों स्तर पर आप इसे चेक कर सकते हैं, क्रॉस वेरिफिकेशन कर सकते हैं क्या अधिकतम क्वेश्चनों का चयन उस लिस्ट से हुआ है या नहीं हुआ है। यह मैं तीन इंटरव्यू के बाद और छः मेंस के बाद यह बात कर रहा हूँ, ध्यान रखिएगा। और मैं बहुत दिग्गज दिग्गज जो कंपनियां हैं उनका नोट्स मैं तैयार करता हूं। जो लोग मुझे पर्सनली जानते हैं उस चीज़ को यह बेहतर तरीके से जानते हैं। मैं जो भी बातें यहाँ रखता हूँ, जो भी चीज़ें यहाँ कर कहता हूँ, उसका कुछ ठोस वजह होता है। और जो एग्ज़ाम ओरिएंट होता है, नहीं तो मैं नहीं, अगर चाहता तो मैं बहुत से न्यूज़ को ऐसे कवर करता जिसके आधार पर व्यूअर और लिसनर मेरा बढ़ता, पर मैं अपनी पूरी जवाबदेहिता और जो मेरे रिस्पॉन्सिबिलिटी है मेरी, उसके आधार पर ही चीज़ों को मैं लेकर आता हूँ। वही टॉपिक मैं आप लोगों के लिए लेकर आता हूँ जो एग्ज़ाम ओरिएंट है, टू दी पॉइंट है, उस पर मैं। और आने वाले जब भी आप दो साल बाद भी मेरे यूट्यूब चैनल को खोलिएगा, उसे ओपन कीजिएगा, तो आपको वो टॉपिक प्रासंगिक उस मुद्दे पर मिलेगा और उसी से रिलेटेड प्रश्न यूपीएससी करता होगा, पीसीएस करता होगा। उसका नेचर क्वेश्चन का चेंज जरूर हो सकता है, पर टॉपिक से रिलेटेड जो मटेरियल होगा वही होगा। तो आप लोग धैर्य के साथ आप चीज़ों को समझिए और विश्वास रखिए, आने वाले समय में आप बहुत बेहतर तरीके से होंगे। जो भी स्टूडेंट आप पढ़ रहे हैं, कहीं भी पढ़ रहे हैं, आपकी प्रतिशतता की दर यहाँ बढ़ जाएगी, क्योंकि जो मैंने सीखा है, जो मैंने गलतियाँ की हैं, उसको मैं यहाँ सुधार रहा हूँ आप लोगों के लिए, ताकि आप लोग वो चीज़ों का सामना न कर सकें। चलिए यहाँ पर अरुणाचल से संबंधित कुछ कुछ टॉपिक उभरा है और बहुत रिलेटेड रिलेवेंट है, क्योंकि देखिए जर्मनी के जो नवनियुक्त राजदूत है, एम्बेसडर है फिलिप एकरमैन, उनके द्वारा यह बात की गई है।
कि जन अरुणाचल प्रदेश पर चीन का जो दावा है एक तरफा है, जातीय है। इसके अलावा भारत पर सीमा, जो भारत की सीमा पर चीन का अतिक्रमण अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्थाओं का उल्लंघन करता है, इसके स्वीकार नहीं किया जाना चाहिए। यह दो चीज़ें स्पष्ट करता है, एक तो चीन की भूमिका को और दूसरा भारत की, भारत के संदर्भ में विश्व के पटल में क्या छाप छोड़े, छोड़ा हुआ है, अंतर्राष्ट्रीय रूप से भारत क्या महत्व रखता है कि जर्मनी जैसा राष्ट्र भी हमारे बिहाफ बात कर रहा है इस मुद्दे पर, तो यह महत्वपूर्ण है। और एम्बेसडर का समझिए, एम्बेसडर का जो वक्तव्य होता है उस राष्ट्र का वक्तव्य होता है, उस राष्ट्र का ही कही हुई बात होती है, क्योंकि उस राष्ट्र का प्रतिनिधि के तौर पर राजदूत एम्बेसडर किसी देश में होता है, तो महत्वपूर्ण है। तो अरुणाचल विवाद से संबंधित हम लोग कुछ मुद्दे देख लेते हैं जो आने वाले एग्जाम में PT, Mains और इंटरव्यू में आपको काम देगा। तो भारत चीन विवाद, सीमा विवाद क्या है, तो उससे पहले भारत की सीमा क्या है यह तो पहले जान लीजिए हम लोग कि भारत चीन के साथ लगभग चौंतीस हज़ार अट्ठासी किलोमीटर की लंबी सीमा साझा करता है। जो आपको आज एक पिक्चर स्लाइड आप लोगों को भेजा गया होगा टेलीग्राम चैनल पर, उसे आप लोग देखिएगा। जो यहाँ से लेकर यहाँ तक है क्षेत्र है, आपको उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, इधर फिर आपको वेस्ट बंगाल से लेकर अरुणाचल प्रदेश पूरा क्षेत्र, उसमें लगभग चौंतीस हज़ार अट्ठासी किलोमीटर का क्षेत्र। और उसके देखिए दो किलोमीटर के रेशियो में आपको पीला रंग का एक कलर होगा, वही सीमा का विवाद आपको मैप में नज़र आएगा। वहाँ से पूरे क्षेत्र में सीमा का विवाद है। तो यहाँ पर देखिए लगभग चौंतीस हज़ार अट्ठासी किलोमीटर सीमा साझा करता है, जिसमें यह सीमा तीन सेक्टर में विभाजित किया जाता है। इनको तीन सेक्टर्स अर्थात ईस्टर्न, मिडिल और वेस्टर्न सेक्टर में विभाजित किया जाता है। इस पूरी सीमा को चीन के साथ जो लगी सीमा साझा करता है भारत, उसको तीन सेक्टर ईस्टर्न, मिडिल और वेस्टर्न में बांटा जाता है। ईस्टर्न सेक्टर में सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश की सीमा चीन से लगती है, जो लगभग तेरह सौ छियालीस किलोमीटर है, ध्यान रखिएगा। ईस्टर्न में। मिडिल में हिमाचल और उत्तराखंड की सीमा लगती है, जिसमें आपको 545 किलोमीटर की सीमा साझा होता है। वेस्टर्न में सेक्टर में लद्दाख की सीमा आती है, जिसमें चीन लगभग पंद्रह सौ संतानवे किलोमीटर लंबी सीमा साझा करता है। तो प्रश्न आपको PT में यहाँ से पूछा जा सकता है कि सबसे बड़ी लंबी सीमा किस सेक्टर से भारत के साथ चीन साझा करता है, तो आप लोग वहाँ कंफ्यूज हो जाइए, क्योंकि चौंतीस सौ अड़तालीस ही आज, आज तक आप लोगों ने पढ़ा होगा। यह सेक्टर वाइज आप लोग नहीं अभी तक पढ़े होंगे। जो लोग आज पहली बार इस चीज़ को जान रहे हैं तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं ये समझूं कि कितने यूट्यूबर हैं, कितने लोग हैं जो इस प्रकार के आप लोगों को नॉलेज देते हैं कि हर चीज़ को तोड़ तोड़ के समझाने का प्रयास करते हैं, ताकि मुझे भी पता चले कि मैं कहाँ किस स्थिति में हूँ। और यह जवाब आप ईमानदारी के साथ दीजिएगा कि आपने आज तक इस चीज़ को देखा था, पढ़ा था या नहीं। तो प्रश्न यहाँ से भी क्रिएट किया जा सकता है, तो ध्यान रखिएगा। वेस्टर्न सेक्टर जो है, लद्दाख की जो सीमा है सबसे ज़्यादा साझा करता है चीन के साथ भारत। तो PT ओरिएंट प्रश्न यहाँ से दो तीन क्रिएट किए जा सकते हैं। अब विवाद किन किन मुद्दों पर, किन किन रेखाओं पर, उसे देख लेते हैं। पहला जो विवाद है वास्तविक नियंत्रण रेखा जो लाइन एक्चुअल कंट्रोल जो है उस पर है। इसके संपूर्ण क्षेत्र में लगभग दो दर्जन से स्थान ऐसे हैं जहां की स्थिति भारत चीन हमेशा आपस में सहमति नहीं है, जिसमें आपको यह देखने को मिलता है। साथ में वास्तविक नियंत्रण रेखा है, लेखा एल ए सी, उससे संबंधित भी कुछ विवाद देखने को मिलता है। इसे तीन क्षेत्र में विभाजित किया जाता है। एल ए सी को ध्यान रखिएगा, एल ए सी को तीन क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है। पूर्वी क्षेत्र जो अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम है, तेरह सौ छियालीस जो अभी ईस्टर्न सेक्टर की बात की जा रही थी, एल ए सी का ही वर्गीकरण है वो, ध्यान रखिएगा। तो एल ए सी के संदर्भ में भी प्रश्न किया जाता है। डोकलाम वाद जो हुआ था उसमें एल ए सी काफ़ी चर्चा में था, तो आप लोग इसे जरूर याद रखिएगा। आने वाले समय में यहाँ से PT के प्रश्न उभरेंगे जरूर। मध्य क्षेत्र जो है मिडिल सेक्टर है, उसमें विस्तार जो उत्तराखंड हिमाचल प्रदेश में लगभग पाँच सौ पैंतालीस और पश्चिमी क्षेत्र के अंतर्गत लद्दाख पंद्रह सौ संतानवे, तो इसे आप लोग कवर कीजिएगा। अरुणाचल प्रदेश का विवाद क्या है? यह विवाद वह रेखा है जिसमें सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा जारी नक्शे पर आधिकारिक रूप से दर्शाया गया था, जिसमें अक्साई चीन चीन के कब्जे में ही शामिल है। अरुणाचल प्रदेश का जो भाग है भारत का एक अभिन्न और अविच्छिन्न भाग मानता है भारत। इसी को लेकर सीमा चीन भी बात करता है और चीन भी बार बार मैप जारी करके अरुणाचल प्रदेश और अक्साई चीन को जो है, जो पाकिस्तान ने उसे गिफ्ट में दिया था, उसको आपको कुछ क्षेत्र को अक्साई के बगल का जो क्षेत्र है अक्साई, हालांकि बासठ के बाद अक्साई वहाँ पर चीन ने कब्जा कर रखा है, तो चीन उसे अपना प्रभुत्व क्षेत्र मानता है। तो यह डिस्प्यूट का क्षेत्र है। नोट याद रखिएगा, चीन पूरे अरुणाचल प्रदेश को दक्षिण तिब्बत के रूप में देखता है। ध्यान रखिएगा, पूरा अरुणाचल प्रदेश को दक्षिण तिब्बत के रूप में देखता है। चीन की जो हर धर्मिता है उसकी पराकाष्ठा यह मानी जा सकती है कि अरुणाचल प्रदेश को वो दक्षिणी तिब्बत मानता है। पहले तो तिब्बत को उसने हड़पा है दलाई लामा के अनुसार, और दलाई लामा कितने बड़े व्यक्ति हैं, किस रूप से अंतर्राष्ट्रीय छवि उनकी है। तो पहले तो तिब्बत को जब उसने हड़पा तो ऐसे ही अरुणाचल प्रदेश के संदर्भ में उसकी प्रासंगिकता गलत हो जाएगी। और जिस दिन तिब्बत का मुद्दा सुलझेगा उस दिन ऑटोमेटिक अरुणाचल का भी मुद्दा सुलझ जाएगा। तो यह कार्य गतिविधि देखने की जरूरत है आपको। अरुणाचल प्रदेश करीब नब्बे हज़ार किलोमीटर का ज़मीन चीन अपना दावा करता है।
और लद्दाख का करीब अड़तीस हज़ार वर्ग किलोमीटर चीन के कब्जे में यह, यह उभर कर सामने आया, यह अपने कब्जे में मानता है। इसके अतिरिक्त 2 मार्च उन्नीस को हुए एक समझौता में पाकिस्तान के पीओके को, जो पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर है, उसका एकावन हज़ार आठ सौ वर्ग किलोमीटर दक्षिणी ज़मीन जो था चीन को दे दिया, कि गिफ्ट में दे दिया था। अक्साई चीन यहाँ देख रहे होंगे, उसके ऊपर यह अधिकृत पाकिस्तान है, वो आपको दे दिया है, चीन को गिफ्ट में दे दिया है। तो यह भी दावा भारत गलत मानता है। अब मैकमोहन लाइन जो महत्व क्या है यह आप लोगों को समझने की जरूरत है, यह क्यों इम्पोर्टेंट है और बार बार प्रश्न यहाँ से क्यों पूछा जाता है। वर्ष 1914 में एक शिमला में समझौता होता है जिसमें तीन पार्टियां थी, एक ब्रिटेन जो ब्रिटिश सत्ता थी उस समय भारत में, चीन की उस समय की वर्तमान जो सरकार थी और तिब्बत की वर्तमान सरकार थी। तो देखिए सबसे पहले तो मैकमोहन रेखा के संदर्भ में ही तिब्बत की जो तिब्बत की जो दावा है चीन का वो गलत होता है। और भारत के संदर्भ में तो ऑटोमेटिक ऐसे ही गलत है। कुछ हमारी अप्रासंगिक राजनीतिक अदूरदर्शिता के कारण यह हाल उत्पन्न हुआ था। चीन अरुणाचल प्रदेश को अपना पूरा उत्तरी तिब्बत मानता है, दक्षिणी तिब्बत मानता है, तो यह बहुत ही कारण वो रहा था। तो यह देखिए जब तीन पार्टियां जब दस उन्नीस सौ चौदह में शिमला समझौता में हुई थी जिसमें तिब्बत भी एक पार्टी था, तो कहीं ना कहीं यह जो चीन का जो आक्रामक नीति है उसका प्रासंगिक नज़ारा यह देखने को मिलता है। देखिए इस सम्मेलन में क्या हुआ कि सीमा से जुड़े अहम फैसले लिए गए थे, जिसमें उस समय ब्रिटिश इंडिया के विदेश सचिव हेनरी मैकमोहन थे, उन्होंने भाग लिया और मैकमोहन ने ब्रिटिश इंडिया और तिब्बत के बीच 890 किलोमीटर की लंबी रेखा खींची, इसे ही मैकमोहन लाइन कहा जाता है। तो सबसे पहले 890 किलोमीटर की मैकमोहन रेखा खींची गई थी और इस लाइन में अरुणाचल प्रदेश को भारत का हिस्सा बताया गया था मैकमोहन के द्वारा। इस समझौते को जो हुआ था 1914 में शिमला समझौता, चीन नहीं मानता है। वर्तमान की सरकार जो वहाँ चीन की है उसे वो इसे नहीं मानती है और इसे असवैधानिक रूप से बोलता है कि यह अंतर्राष्ट्रीय मानकों के आधार पर नहीं बनाया गया था, इसलिए मैं इसे नहीं मानता। वो अपनी मनमानी कर रहा है। समय ज़रूर आएगा जहाँ पर उसे भी जवाब पूरे जोड़ और ठोस के साथ दिया जाएगा। वक्त वेट और समय सब कुछ बताता है और सिखाता भी है, तो ज़रूर वो भी सीखेंगे, समय आने दीजिए। देखिए इस पर पहले भी न्यूज़ कवर किया गया जा चुका है। तो आईएनएस विक्रांत नौसेना में शामिल किया जाएगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। और इसके साथ ही एक नए निशान का भी अनावरण होगा, तो इन साइन का, तो उस दिन हम लोग अपने इसके संदर्भ में न्यूज़ को कवर करेंगे, वो निशान किस रूप से है, क्या चीज़ें प्रभाव लाता है।
चीज़ें आप लोग को यहाँ से कवर करना है, PT ओरिएंट है, PT में यहाँ से प्रश्न किया जा सकता है, तो आप लोग को देखते रहना, आगे बढ़ते रहना है। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखेंगे। देखिए बहुत महत्वपूर्ण है PT ओरिएंट टॉपिक यह, और साथ ही साथ आपको यह मेंस में भी कहीं ना कहीं प्रश्न क्रिएट किया जा सकता है कि हिमाचल प्रदेश में जो सौ एक हज़ार करोड़ का स्थापित बल्क ड्रग पार्क के संदर्भ में, अर्थात भारत में जो ड्रग्स पॉलिसी है वो किस रूप से परिवर्तित कर सकता है, तो इसके संदर्भ में आपको प्रश्न किया जा सकता है, तो इसे जरूर कवर कीजिएगा। तो ऊना जिला जो हिमाचल प्रदेश का ऊना जिला, वहाँ पर यह स्थापित होगा बल्क ड्रग पार्क। हिमाचल प्रदेश के लिए एक नया विकास का गाथा रखे, करीब बीस हज़ार युवाओं को रोजगार मिलेगा। और फार्मा उद्योग की एक्टिव फार्मास्यूटिकल जो इंटीग्रेट है, अर्थात जो कच्चा माल है जो चीन से हम लोग आयात करते थे, वो कहीं ना कहीं उसकी निर्भरता कम होगी इस पार्क के बन जाने के बाद। तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण कदम है भारत में ड्रग्स, ड्रग्स का जो क्रियान्वयन है उसको बनाए रखने के लिए। इसका उद्देश्य साथ ही साथ क्या है, याद रखिएगा, इसमें नब्बे प्रतिशत जो वहन जो खर्च होगा वो केंद्र सरकार करेगी और दस प्रतिशत राज्य सरकार करेगी। साथ ही साथ इस योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है कि कच्चे माल अर्थात जो ए पी आई है, ए पी आई जिसे एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट कहते हैं, जो कच्चा माल ड्रग्स के लिए होता है, रॉ मटेरियल, उसके लिए निर्भरता को कम करना और दवा सुरक्षा सुनिश्चित करना और देश में बनाए जाने वाले पैंतीस प्रतिशत दवाओं का उत्पादन जो वर्तमान में हिमाचल प्रदेश करता है, वहाँ पर लगभग ग्यारह हज़ार, ग्यारह, ग्यारह सौ फार्मा उद्योग प्रदेश में वर्तमान में नब्बे प्रतिशत ए पी आई चीन से आता है। ध्यान रखिएगा, इसकी निर्भरता को कम करना सबसे, सबसे बड़ा मुख्य पद है। जितना भी रॉ मटेरियल हम लोग का ड्रग्स फार्मा, फार्मास्यूटिकल में आता है इंटीग्रेट के रूप में, वो नब्बे प्रतिशत चीन से ही आयात किया जा सक-, किया जाता है। तो कोविड के दौरान बहुत सी समस्याएं उत्पन्न हुई थी, तो पी एल आई योजना के तहत भी इसमें, हम्म, कार्य किया गया था, तो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो सभी योजनाओं को जोड़कर आप लोग इसे कवर कीजिएगा, आने वाले समय में आप लोग को यह बहुत ही काम देगा। देखिए पहले भी बहुत से न्यूज़ को कवर किया गया है, तो इसलिए लिस्ट को न्यूज़ में देखते रहिए कौन कौन से न्यूज़, और उससे ज़रूर अपडेट कीजिए ताकि आप लोग आने वाले एग्ज़ाम में बहुत सी महत्वपूर्ण कार्य वो हो। देखिए यहाँ पर तेज़ गति और लापरवाही के होते अधिकांश सड़क हादसे से संबंधित बहुत महत्वपूर्ण डाटा दिया गया है। इसके सारे डाटा को आप लोग यूज़ कर सकते हैं ताकि रोड सुरक्षा या सड़क सुरक्षा से संबंधित कोई भी प्रश्न आपसे पूछा जाए तो वो छूटे नहीं। और यहाँ इनफ दिया गया है, इससे अतिरिक्त कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, और इससे अतिरिक्त ज़्यादा होगा तो अतिशयोक्ति होगी, बहुत ज़्यादा हो जाएगा मैटर। तो यहाँ बहुत दिया हुआ, तो आप लोग इसे ज़रूर कवर कीजिएगा ताकि आप एग्ज़ाम में इस प्रकार के जब भी प्रश्न आए सड़क सुरक्षा से आए तो उसे ज़रूर कवर कर लीजिएगा।
देखिए, झारखंड में कानून का राज नहीं है, हाई कोर्ट की टिप्पणी है। और जो अंकिता मामला है, जो एक दुमका की महिला है, जो हमारे जो मैं जहाँ रहता हूँ, मेरा वर्क प्लेस होम है, वहाँ से दुमका बहुत नज़दीक है, लगभग 70-80 किलोमीटर के आसपास है। तो समझ सकते हैं, मैं इस चीज़ को अच्छे तरीके से समझ सकता हूँ, इस समस्या को। तो यहाँ पर जो मामला हुआ था तो उसमें स्वतः संज्ञान हाई कोर्ट ने लिया और उसमें कुछ बातें की गई। और स्वतः संज्ञान वह है, सुओ मोटो वह प्रक्रिया है जिसमें किसी विवादित मुद्दे पर या किसी ऐसे अप्रसन्न जो जो इस प्रकार के मुद्दे होते हैं, ज्वलंत मुद्दे, जिस पर सरकार सरकार की नज़र लेट से जाती है, प्रशासनिक अधिकारियों की लेट के जाती है, तो कोर्ट स्वतः संज्ञान लेकर मामले को त्वरित रूप से निष्पादन करने का दिशा निर्देश दे सकता है। सुओ मोटो की प्रक्रिया के तहत यह लाया जाता है और यह उसकी प्रारंभिक शक्ति होती है हाई कोर्ट की, तो ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ द्रौपदी मुर्मू जो हमारी राष्ट्रपति हैं, उनके द्वारा भी कल फेसबुक और ट्विटर पर ट्वीट किया गया इस संबंधित मामले से। तो देखिए, इस पर मैंने कल भी चर्चा किया था कि इस इस प्रकार की घटनाओं पर किसी भी व्यक्ति, समाज, प्रशासनिक अधिकारी, राजनीतिक दलों को जो भी इससे सहयोग करते हैं बचने में व्यक्ति विशेष को, उस पर मैंने कल द्रौपदी मुर्मू जी का जो फेसबुक लाइव फेसबुक लाइव पर उनका कमेंट आया था, वहाँ पर मैंने यही बात लिखा जो आपको मैंने कल बताया था। मैं उसका स्क्रीन सेट स्क्रीन शॉट शेयर कर दूंगा आप लोगों को, ताकि आप लोगों को विश्वास हो कि मैं जो बात बोलता हूँ मैं उच्च अधिकारी, उच्च प्रशासनिक तंत्रों तक लेकर जाता हूँ। ऐसे में कोई बात नहीं बोलता हूँ। अगर मैं कोई बात बोल रहा हूँ तो मैं उसको पूरी जवाबदेहिता के साथ आगे भी से फॉरवर्ड करता हूँ। तो देखिए, यहाँ पर वही बात मैंने कल लिखा है और वही चीज़ होनी भी चाहिए कि क्या ऐसा कारण है कि निर्भया कांड के बाद स्थिति और बदतर होती चली गई है। उस नियम के बाद जो कठोर नियम बना, क्या उसका यह ड्रॉबैक नहीं है कि कोई व्यक्ति विशेष के मन में, और इसके जब व्यक्ति यह पकड़ा गया तो उसके चेहरे पर मुस्कान था, उसे कोई उसे कानून का खौफ ही नहीं था कि उसने गलती जो की है उसके बाद उसके साथ क्या होगा। यह कारण क्या था, इस पर शोध विषय करने की ज़रूरत है और संबंधित पक्षों को सोचने की ज़रूरत है। पूरे महकमे को, सरकारी महकमे को, कानून, न्याय तंत्र सभी को सोचने की ज़रूरत है कि उस व्यक्ति विशेष के चेहरे पर सिकन तक नहीं आई है तो उसे क्या वो, अब उसे किसी भी रंग में आप रंगिएगा मत। मैं यह पहली बात बोलता हूँ जी, मेरे प्लेटफॉर्म पर आते हैं तो किसी भी राजनीतिक पक्षपात से दूर रहिए, साथ ही साथ किसी धार्मिक पक्षपात से दूर रहिए, ताकि चीज़ों को बेहतर तरीके से समझ सकें। मैं यह व्यक्ति विशेष की बात कर रहा हूँ, वो व्यक्ति कोई भी हो, किसी भी धर्म जाति का, उसके कानून का भय नहीं है, अर्थात वो एक जंगल में घूमता हुआ उस खतरनाक जानवर के समान है, जो पूरे जंगल में जंगल के नियम को वो तार तार कर देगा। इससे कितने लोग प्रेरित होंगे सोचने वाली बात है, और इस प्रकार की घटनाएं कितनी होगी। मैंने साफ शब्दों में कल राष्ट्रपति जी को, माननीय राष्ट्रपति जी को लिखा है, अगर ये घटना पर त्वरित कार्रवाई नहीं हुआ तो आने वाले समय में कई ऐसी घटनाएं होती रहेगी। तो ये चीज़ें आप लोगों को जाननी चाहिए ताकि आप लोगों को समझ विकसित हो कि मामला कितना संदिग्ध है। इसके पक्ष और विपक्ष दोनों हो सकते हैं, पर व्यक्ति विशेष के चेहरे पर किसी प्रकार का कानून का भय नहीं है, तो यह कितना बड़ा मामला हो सकता है आने वाले समय में। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं। चलिए नेक्स्ट बात करें यहाँ एक देखिए 5G के संदर्भ में बहुत सारा डाटा दिया गया है, आप लोग इस डाटा को कवर कीजिएगा, की नोट्स बना लीजिएगा। इसके अतिरिक्त कुछ करने की जरूरत नहीं 5G network, क्योंकि PT में यहाँ से प्रश्न पूछा जाएगा, मेंस में 5G तकनीक कैसे सुधार ला सकता है, इसके संदर्भ में भी प्रश्न किया जा सकता है। तो आप लोग इस टॉपिक को कवर कर लीजिएगा। और मैंने जैसा कि आपसे वादा किया है 5G के संदर्भ में सारे डायग्राम को मैं कवर करूँगा, तो इसके संदर्भ में जल्द ही वीडियो आप लोग को आएगा, तो आप लोग ज़रूर इस चीज़ को समझिएगा। चलिए नेक्स्ट है, देखिए ये जो जी एन वाजपेयी जी हैं, इनका लेख आज आया, जो पूर्व में लेखक सेबी के और एल आई सी के पूर्व चेयरमैन रह रह चुके हैं। उनके द्वारा यह बात बोला गया कि भारत को विकसित राष्ट्र बनाने की चुनौतियां क्या होगी इसके संदर्भ में। देखिए कल नीति आयोग के द्वारा है एट द हंड्रेड लॉन्च किया गया भारत को विकसित राष्ट्र बनाने के लिए एट द रेट हंड्रेड, तो उसके संदर्भ में भी चीज़ों को देख सकते हैं आप। भारत के विकसित राष्ट्र बनने की चुनौतियाँ क्या है, इनके द्वारा रेखांकित किया गया है और ये पद पर रह चुके हैं, इनकी कुछ बहुत बेहतर चीज़ों से नेगेटिव पॉइंटों को उभार कर लाए हैं, उसे सरकार को सीखने की ज़रूरत है और उसमें सुधार करने की ज़रूरत है। जैसे कि नॉमिनल जीडीपी के लिहाज से दुनिया पांचवी क्रय शक्ति क्षमता के यानी पीपी मोड के आधार पर तीसरी या दुनिया की सबसे तेज वृद्धि करने वाली सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था। यह तो रह गया डाटा। चलिए ये डाटा बताया है जो हमें सभी लोगों को पता है कि नॉमिनल जीडीपी के लिहाज से हम विश्व में पांचवी अर्थव्यवस्था है और पीपी परचेजिंग पावर की दृष्टि से हम लोग तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था और तेज़ी से बढ़ रहे हैं। यहाँ कुछ सवाल इनके द्वारा छोड़ा गया है कि नेताओं के जो सोच है, गतिविधियाँ दो धुरियों पर केंद्रित होती। एक तो धुरी अतीत और भविष्य के बीच होता है, दोनों के बीच के अंतर होता है जो वर्तमान रूप से कार्य करता है। दूसरा नेतृत्वकर्ताओं के मूल्यों और आकांक्षाओं से जुड़ी होती है, उनके मूल्य क्या है, उनकी दूरदर्शिता किस रूप से हावी है योजनाओं पर, यह भी दोनों रूप से कार्य करता है। तो कुछ बातें यहाँ की गई हैं आठ वर्षों में।
नेगेटिव पॉइंट की गई, जिसमें जीएसटी, आईबीसी, रेरा और जो एमएसपी पर संबंधित बड़े ढांचागत सुधारों के मूर्त रूप देने की भारी राजनीतिक पूंजी दांव पर लगाई गई। इसके साथ साथ गतिशील डिजिटल जेम ई गवर्नेंस के माध्यम से मोबिलिटी लागत घाट, फिर उसके बाद घटाव सुविधा के वितरण पर ध्यान केंद्रित किया गया है। तो कुछ ड्रॉबैक बताई गई योजनाओं को मोटिवेट करना चाहिए या उसमें सुधार करना चाहिए, तो इसके संदर्भ में भी चीज़ों को आप लोगों को देखनी चाहिए। साथ ही साथ संयुक्त राष्ट्र की जो उन्नीस सौ सैंतालीस में जो डाटा दिया गया, भारत एक सौ चौंसठ करोड़ आबादी वाला देश हो जाएगा। तो यह भी एक है कि दो हज़ार सैंतालीस, बीस सैंतालीस तक हम कैसे विकसित बनेंगे, तो यह सबसे इम्पोर्टेंट है। तो इसके लिए आपको बीस ट्रिलियन अर्थव्यवस्था होनी होगी, लगभग आपको लानी होगी। इसके लिए 3.2 ट्रिलियन डॉलर है वर्तमान में, और 25 वर्षों में जीडीपी को 6 गुना अधिक है। तो ध्यान रखिएगा कितना हम लोग को कार्य करना है। इनके द्वारा बोला गया कि यह असंभव नहीं है, पर मुश्किल ज़रूर है। अगर कुछ सुधार कर लिया जाए तो यह आपको प्राप्त किया जा सकता है। तो कुछ बताया गया है कि जैसे अभी यूनिकॉर्न कंपनियां हैं, जो हाल ही में 100 से अधिक यूनिकॉर्न कंपनियां हो गई, तो हम लोग को कुछ कुछ और भी डेकाकॉर्न योजना कंपनियों को डेवलप करने के लिए उसे मूलाधार देना, उनको डेवलप करने के लिए उसे प्लेटफॉर्म देने के लिए ऐसा कार्य करना होगा, जिसमें 10 अरब डॉलर मूल्यांकन के उपकरण होते हैं, ध्यान रखिएगा ये। और साथ ही साथ यह बार इनके जो कुल जो जीडीपी का 12 ट्रिलियन डॉलर जोड़ सकता है अगर डेकाकॉर्न कंपनियों को हम लोग डेवलप करते हैं। और नास्कॉम जो संस्था है उसके द्वारा बोला गया कि लगभग छियासठ यूनिकॉर्न ने तैंतालीस तैंतीस लाख लोगों को रोजगार दिया गया है। तो ध्यान रखिएगा, अर्थात एक यूनिकॉर्न लगभग पाँच हज़ार औसतन पाँच हज़ार लोगों को नौकरियां देता है। तो ऐसे में दस हज़ार यूनिकॉर्न अगले 25 वर्षों में 5 करोड़ रोजगार सृजित कर सकते हैं। तो ये यूनिकॉर्न और डेकाकॉर्न जो कंपनियों को और भी विकसित करने के उनको इंफ्रास्ट्रक्चर देना चाहिए, सुविधाएं सरकार को देना चाहिए, एक नया नीति लाना चाहिए ताकि नए तरीके से उस पर काम हो सके। साथ ही साथ कुल जो मिलकर राष्ट्र सब्सिडी, अनुदान या रियायती दरों पर कर्ज उपलब्ध कराने के बजाय जोखिम लेने वाले साझेदार का भूमिका में आना होगा राज्य को। मैं बार बार ये बात बोलता था बोलता हूँ कि राज्यों को को अनुदान रहित सब्सिडी युक्त सेवाओं को कम करते हुए एक जोखिम यथार्थ इस प्रकार के सर्विस प्रोवाइडर के रूप में उभरना चाहिए, जहाँ पर वो इन समस्याओं को समाधान करने के लिए व्यक्ति को सशक्त करे। मैं ये बात पहले बार बार कहता था, देखिए आज इनके द्वारा ये बात की गई है, तो कितनी महत्वपूर्ण बात आप लोगों को है कि सब्सिडी, अनुदान, रियायती दरों पर जो कर्ज उपलब्ध कराया जाता है उसके बजाय हमें उसे जोखिम लेने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए ताकि वो इनोवेटिव आइडिया, इनोवेटिव तरीके से कार्य कर सके और जो पूर्ववर्ती जो धाराएं धारणा है उसको हम तोड़ते हुए आगे काम कर सकें। सार्वजनिक वेल्थ फंड्स और पेंशन फंड्स के भी इन्होंने चर्चा की है। यह बहुत महत्वपूर्ण फंड्स होता है, इसके संदर्भ में भी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। और साथ में नेताओं के उद्देश्य की सफलता राज्य की अनिवार्य शक्ति नहीं है, बल्कि उस प्रण की धरातल पर उतारने तत्कालिक प्रेरक प्रोत्साहन कितना प्रासंगिक यह महत्वपूर्ण है, इनके द्वारा ये बात की गई है। तो इस लेख में आप लोग को बहुत सी चीज़ें सीखने को मिलेगी, तो इस लेख को ज़रूर आप लोग पढ़िएगा। जितने अंडरलाइन किए हुए हैं उसे ज़रूर की नोट्स में शामिल कीजिएगा, नोट डाउन कीजिएगा, ताकि आने वाले समय में आप लोग को काम दे। देखिए नेक्स्ट यहाँ पर है दो खबर है, एक PT ओरिएंट है और दो हज़ार सत्रह कल नीति आयोग के द्वारा किया गया है। आर्थिक सलाहकार सॉरी आर्थिक सलाहकार परिषद जो है उनके जो, जो अध्यक्ष है विवेक देवराय, उनके द्वारा यह कल पचहत्तर जो हैशटैग पचहत्तर साल जो हम लोग आने वाले हैं दो हज़ार सैंतालीस तक, उसके संदर्भ में कुछ बातें की गई हैं। तो देखिए पहले तो PT गौतम अडानी बने दुनिया के तीसरे सबसे अमीर व्यक्ति और उनकी कुल कम संपत्ति हो गए जो उसके बारे में चर्चा की। तो यहाँ से प्रश्न आपको पूछा जा सकता है। एक सौ सैंतीस अरब डॉलर हो गया और जो बर्नार्ड आर्नाल्ट है उनकी कुल संपत्ति एक सौ छत्तीस अरब है, उसको पछाड़ते हुए उन्होंने आगे बढ़ा है। और साथ ही साथ यहाँ पर सबसे बड़े समूह के रूप में जो है रिलायंस इंडस्ट्री और टाटा समूह, अदानी समूह भारत की तीसरी सबसे बड़ी कारोबार समूह है, अर्थात उनके कारोबार का जो विस्तृत रूप है तो उसके संदर्भ में कुछ डाटा दिया गया जो एग्जाम ओरिएंट है, आप लोग को PT यहाँ से किया जा सकता है, तो आप लोग ज़रूर कवर कीजिएगा। और ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स बहुत महत्वपूर्ण होता है, बार बार यहाँ से PT में प्रश्न इंडेक्स से पूछा जाता है, तो इसमें आप लोग ज़रूर कवर कीजिएगा। देखिए यहाँ पे एक न्यूज़ है जिसमें आपको जो ऊपर जो चर्चा किया गया आर्टिकल में इसी से संदर्भित है। तो इसमें देखिए क्या है, आर्थिक सलाहकार जो परिषद है उसके अध्यक्ष जो विवेक देवराय हैं उनके द्वारा कहा गया 25 साल जो तक विकास अगर सेवन, सेवन से लेकर सेवन पॉइंट प्रतिशत तक रहने पर भारतीय अर्थव्यवस्था 20 ट्रिलियन डॉलर की हो जाएगी। इनके द्वारा यह बोला गया सेवन पॉइंट सेवन फाइव के औसत दर से भी भारत विकास करता है तो अगले 25 साल में भारत 20 ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था हो जाएगी। इसके लिए वर्ष सैंतालीस तक प्रति व्यक्ति आय दस हज़ार डॉलर तक जा सकता है। देखिए साथ ही साथ जो इन अब वर्तमान में भारत के प्रति व्यक्ति डॉलर कितना आया है, पच्चीस सौ, मात्र पच्चीस सौ, ध्यान रखिएगा पच्चीस सौ। और प्रधानमंत्री मोदी की जो सपना है वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस से भारत को विकसित देखने दे, बनाने का लक्ष्य, इसी के लिए एक रोड मैप कल दिया गया है, the com competitiveness road map for India hundred at the hundred जारी किया गया देव, देवराय के द्वारा, देव, देव, जो विवेक देवराय उनके द्वारा। तो यह सैंतालीस तक लक्ष्य निर्धारित करता है।
और जो भारत अभी 2.7 ट्रिलियन डॉलर के साथ छठे नंबर की अर्थव्यवस्था और विकासशील देशों की श्रेणी में शामिल है, उसे विकसित करना है और वहाँ तक पहुँचाना है। तो इसके लिए जो लेख में बातें की गई उससे आप समझ सकते हैं। और आपको PT और इंडिया यहाँ प्रश्न पूछा जा सकता है किस संस्था द्वारा जारी किया गया, किनके द्वारा जारी किया गया, लक्ष्य क्या निर्धारित किया गया, सैंतालीस तक कितना लक्ष्य है, ये सब सारे PT फैक्ट हैं। तो प्रश्न आपको यहाँ क्रिएट किया जाएगा। और इस रिपोर्ट पर एक वीडियो मैं लेकर आऊँगा जल्द ही आप लोग के लिए, ये जो इंडिया हैश टैग हंड्रेड है तो उसे हम लोग कवर करेंगे। उसमें बहुत सी बातें आएंगी, उस पर मैं एनालिसिस कर रहा हूँ अभी, उसके पक्ष विपक्ष दोनों जानने के लिए। तो आप लोग के लिए यह वीडियो ज़रूर जल्द आएगा ताकि चीज़ों को और भी बेहतर तरीके से हम लोग समझ सकें। आज का वीडियो में इतना ही। कल हम लोग फिर एक नए वीडियो एनालिसिस के साथ आएंगे दैनिक जागरण न्यूज़पेपर पर। और तब तक के लिए आप लोग चैनल को जरूर शेयर सब्सक्राइब करते रहिए। और हो सके आज बीपीएससी प्रोटेस्ट हो रहा है तो पटना कॉलेज आप लोग जरूर जाइएगा, ताकि दिलीप जी जो हैं किसी न किसी रूप से और भी सशक्त हों। और जो, अ, मनमाना संस्था करता है, मनमाने तरीके से अपने नियमों को तु-, तुगलक फरमान जारी करता है, उस पर रोक कहीं ना कहीं लगे। एग्ज़ाम होना न होना वो अलग बात है, आप नियमों का उल्लंघन किसी भी सूरत में नहीं कर सकते हैं। तो नियम, अगर आप नियम, हम लोग नियम के साथ बंधे हुए हैं तो आप भी नियम के साथ बंधे हुए हैं। आयोग की मैं बात कर रहा हूँ, तो यह ज़रूर दिखनी चाहिए आयोग के, आयोग में बैठे लोगों को कि छात्र केवल आपके निर्णय पर नहीं चलते हैं, छात्र सामूहिक रूप से भी अपने मांगों को रखते हुए, अपने संवैधानिक मांगों को रखते हुए आपको उन कार्यों को न करने के लिए प्रेरित करेंगे जो अनैतिक नज़र आते प्रथम दृष्टया। जो कल इससे संबंधित बहुत सी चीज़ें हुई हैं, तो आप लोग ज़रूर सपोर्ट कीजिए जाकर पटना कॉलेज। सभी लोग जानते हैं पटना कॉलेज कहाँ है, गांधी मैदान से ज़्यादा दूर नहीं है, या गाय घाट से पाते हैं तो उसके मिडिल में है। तो आप लोग जाइए, सपोर्ट कीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।